बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपके लिए Baby Marrow यानी कि Khoosa की Recipe लेके आई हूँ। इसके लिए जिन अशिया की ज़रूरत होगी उनमें है 500 ग्राम Khoosa लिया है, छिलका उतार के तीन हिस्सों में काट लिए। तीन स्मॉल अनियन लिए हैं, इनको मैं पीस लूँगी टमाटो के साथ। दो टमाटो लिए हैं, इनको मैं ऑनियन के साथ पीसूँगी। और यहाँ पे ग्रीन कोरिएंडर लिया है थोड़ा सा, एक रेड चिली लिया उसको बारीक काट लिया है। हाफ टी स्पून साबुत सफ़ेद ज़ीरा लिया है, हाफ टी स्पून जूलियन कटी जिंजर लिए और यहाँ पे लिया है half teaspoon turmeric powder, one teaspoon salt और वन टीस्पून कुटी लाल मिर्च ली है। एक बर्तन लेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे फोर टेबलस्पून और जो मैंने पीसा है प्याज और टमाटो दोनों को पीस के इसमें शामिल कर देंगे। अब इसमें कुटी लाल मिर्च, साल्ट और टर्मेरिक डाल देंगे और अच्छी तरह पकाएंगे। ये देखिए इसने ऑयल सेपरेट कर दिया है। हम अब Khoosa डाल देंगे इसमें। Baby Marrow ये बहुत ही मज़े की बनते हैं। आप मेरी Recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस Recipe में पानी बिल्कुल नहीं जाने वाला। अब मैं इसको दम पे पकाऊंगी, थोड़ा सा मिक्स करके। आग बिल्कुल वैसी रखनी है जैसे आप चावल को दम देते हैं तो वैसे छः से सात मिनट हो गए इसको पकते हुए। आप चेक करते हैं, ये बहुत जल्दी गल जाते हैं। ये सब्ज़ी पानी अपना बहुत छोड़ती है, इसलिए पानी की ज़रूरत नहीं है इसमें। थोड़ी देर के लिए फिर दम देंगे, तीन से चार मिनट। Khoosa हमारा तैयार हो गया है। मिक्स करेंगे। आग बिल्कुल मीडियम मीडियम से भी लो है, जितना कि आप दम देते हैं चावलों को। अब रेड चिली, कोरिएंडर और जूलियन कटी जिंजर और साबुत ज़ीरा डाला है मैंने। मिक्स करूँगी इसको। मिक्स करके इसको प्लेट में निकाल लेंगे। Baby Marrow हमारे तैयार हो गए हैं। ये देखें कितने मज़े के लग रहे हैं ये। अगर मेरी Recipe पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें।